नमस्कार दोस्तों, ऑनलाइन एग्रीकल्चर ई प्लेटफॉर्म पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, एमपी में एक न्यूज़पेपर में राज एक्सप्रेस में 11 मार्च को एक विज्ञप्ति आई थी, शायद 11 ही था, 10 भी हो सकता है, 12 भी हो सकता है, जहां तक है वहां 11 मार्च ही है। तो 11 मार्च को एक विज्ञप्ति आई थी, उसके अंदर RHEO के एप्लीकेशन फॉर्म कब स्टार्ट हो रहे हैं वो एक डेट दी हुई थी। उसके अलावा एग्जाम कब कंडक्ट होना है उसकी भी डेट दी हुई थी, ठीक है। इसके साथ साथ जो असिस्टेंट क्वालिटी कंट्रोलर है उसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसकी और Exam Date के बारे में दिया हुआ था। अब बहुत सारे स्टूडेंट को डाउट है कि ये जो है वो सिर्फ राज एक्सप्रेस न्यूज के अंदर ही विज्ञप्ति आई है, उसके अलावा जो प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड है उस पर अभी तक इसमें कुछ अपडेट देखने को नहीं मिला है, तो वास्तव में ये फेक है या एक्चुअल है। तो स्टूडेंट आज के अपने इस सेशन में डिस्कस करेंगे कि RHEO जो RHEO जो है और उसके साथ की जो पोस्टें हैं, जैसे मैंने बताया असिस्टेंट क्वालिटी कंट्रोलर, इनका एग्जामिनेशन पैटर्न क्या होगा, इनका सिलेबस क्या रहने वाला है और इनका एग्जाम कब होने वाला है, तो इस पर अपने इस पूरे सेशन के अंदर डिस्कस करेंगे। इसके अलावा इसके दो बार पहले एग्जाम हो चुके हैं, एक 2013 के अंदर हो चुका है और एक 2016 के अंदर हो चुका है। तो इन दोनों के जो प्रीवियस ईयर पेपर है उन पर भी डिस्कस करेंगे। आज हम 2013 का जो पेपर है उस पर डिस्कस करने वाले हैं, आगे धीरे धीरे अपने 2016 पर भी डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे कि कब तक एग्जाम होगा, या फिर ये जो नोटिफिकेशन आया सही है या गलत है, एग्जामिनेशन पैटर्न क्या रहने वाला है और इसका सिलेबस क्या है, और प्रीवियस ईयर का जो पेपर है उस पर भी अपने डिस्कस करने वाले हैं। तो स्टूडेंट सबसे पहले मैं बात करूं कि इसका Exam Pattern क्या रहता है। हो सकता है बहुत सारे स्टूडेंट को इसका Exam Pattern नहीं पता हो, हालांकि जो मध्य प्रदेश के स्टूडेंट है उनको अच्छी तरह से पता है कि इसका Exam Pattern क्या है, क्योंकि वो काफी समय से इंतजार कर रहे थे। तो देखिए स्टूडेंट, इसमें Exam Pattern क्या रहने वाला, हालांकि ऐसा नहीं है कि मध्य प्रदेश से बाहर के स्टूडेंट ये एग्जाम नहीं दे सकते, ओपन में दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन पिछली बार एक कंडीशन लगाई थी, जैसे रोजगार पंजीयन की कोई कंडीशन लगाई थी, वो कंपलसरी है या नहीं है उस पर भी अपने बात करेंगे। लेकिन एमपी के स्टूडेंट के अलावा एमपी के बाहर के जो स्टेट के स्टूडेंट है वो भी इस एग्जाम के लिए एलिजिबल रहते हैं। एमपी के स्टूडेंट के अलावा एमपी से बाहर से भी कोई स्टूडेंट है वो भी इस एग्जाम के लिए एलिजिबल रहते हैं, ठीक है स्टूडेंट। लेकिन सबसे पहले मैं पैटर्न की बात करता हूं। तो स्टूडेंट यहां पे क्या है, पेपर एक ही कंडक्ट करवाया जाता है और उसके पार्ट रहते हैं दो, पेपर एक पार्ट दो रहता है। टोटल जो मार्क्स रहते हैं वो कितने रहते हैं स्टूडेंट, 200 मार्क्स का रहता है, जिसमें से 100 मार्क्स का पार्ट फर्स्ट रहता है और 100 मार्क्स का पार्ट सेकंड रहता है।
जो 100 मार्क का पार्ट फर्स्ट रहता है यानी 100 क्वेश्चन का पार्ट रहता है, ठीक है, उसके अंदर आते हैं। 100 क्वेश्चन में क्या क्या आएगा? पहला जो पार्ट है जिसका 100 मार्क्स है, टोटल कितने मार्क्स का है? 200 का है, 200 नंबर का पेपर है, जिसमें 100 नंबर में आपसे जनरल नॉलेज यानी सामान्य जो ज्ञान है, जनरल हिंदी सामान्य हिंदी, जनरल इंग्लिश सामान्य जो अंग्रेजी है, जनरल रीजनिंग और जनरल मैथमेटिक्स और जनरल कंप्यूटर नॉलेज और जनरल साइंस है, इनके मिला के कितने क्वेश्चन आते हैं स्टूडेंट? 100 क्वेश्चन आते हैं। और जो रिलेटेड सब्जेक्ट है, मैं बोलूं तो Horticulture, और Horticulture के कितने क्वेश्चन रहते हैं स्टूडेंट? 100 क्वेश्चन रहते हैं और 100 मार्क्स के ही रहते हैं, 100 नंबर के रहते हैं। अब बात आती है कि इसके लिए एलिजिबल कौन होता है? बीएससी एग्रीकल्चर, बीएससी Horticulture वाला इसके लिए एलिजिबल है। बीएससी एग्रीकल्चर वाला भी एलिजिबल है और बीएससी Horticulture वाला भी क्या है, इसके लिए एलिजिबल है। एमपी के स्टूडेंट तो एलिजिबल होंगे ही क्योंकि एमपी की वैकेंसी है, लेकिन एमपी के बाहर के जो स्टूडेंट है वो भी इसमें एलिजिबल है जिनका बीएससी एग्रीकल्चर या बीएससी Horticulture हुआ है। लेकिन एग्जाम में जो वेटेज है वो किसका है? Horticulture का है, क्योंकि RHEO है ना, rural horticulture extension officer, horticulture से रिलेटेड क्या है, पोस्ट है ये। अब मैं बात करता हूं कि जो राज एक्सप्रेस के अंदर जो नोटिफिकेशन था, ये उसी अखबार से ही उठाया गया एक नोटिफिकेशन है। ज्यादा हम ये डिस्कस नहीं करेंगे स्टूडेंट। देखो मैं आपको बता रहा हूं, जिला वरिष्ठ उद्यान विकास अधिकारी और उसके अलावा मैं बात करूं तो प्रबंधक गुणवत्ता नियंत्रक के जो पद है, उसके अलावा यहां पे दिया उद्यान विकास अधिकारी और सहायक गुणवत्ता नियंत्रक। टोटल कितनी पोस्टें हैं यहां पर? 4 पोस्टें हैं, ठीक है। एक तो है जिला वरिष्ठ उद्यान विकास अधिकारी, है ना, senior district horticulture development officer, एक पोस्ट तो ये है। दूसरा यहाँ पे प्रबंधक यानी जो क्वालिटी कंट्रोलर है उसकी है। दूसरे नंबर पे आप देखेंगे तो ग्रामीण उद्यान विकास अधिकारी यानी RHEO की पोस्ट है। और उसके बाद देखो सहायक गुणवत्ता नियंत्रक की पोस्ट है यानी असिस्टेंट क्वालिटी कंट्रोलर। यहां 4 पोस्टों का जिक्र किया गया है। अभी क्या है कि जो प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड है, जो एमपी का बोर्ड है जो एग्जाम कंडक्ट करवाता है, वहां पर किसी तरह का कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है। फिर भी क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो समूह 2 की जो पोस्टें हैं, समूह 2 में कौन सा आता है स्टूडेंट? एक तो RHEO आता है जिसकी सबसे ज्यादा पोस्ट है और बच्चों को सबसे ज्यादा उसी का इंतजार था। एक सौ सत्तासी पोस्ट हैं, कितनी है? 187 पोस्ट है। और उसके अलावा असिस्टेंट क्वालिटी कंट्रोलर जो है, सहायक गुणवत्ता नियंत्रक है, तो इसकी कुछ पोस्टें हैं। एक्यूरेट नहीं पता है मुझे अभी, क्योंकि अभी क्या है, जो प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड है उस पर इसका नोटिफिकेशन आया नहीं है। तो लगभग तेरह के आसपास इसकी पोस्टें हैं और इसके लिए बीएससी एग्रीकल्चर वाले एलिजिबल है। इसके लिए कौन से एलिजिबल है? बीएससी एग्रीकल्चर वाले और बीएससी Horticulture वाले। बीएससी एग्रीकल्चर वाले और बीएससी Horticulture वाले एलिजिबल है समूह टू में। अगर मैं बात करूं समूह वन की, है ना, तो इसके अंदर जिला वरिष्ठ उद्यान विकास अधिकारी और प्रबंधक गुणवत्ता नियंत्रक है। जहां तक हो सकता है इनके लिए मास्टर मांगा जाएगा। इनके लिए क्या मांगा जाएगा स्टूडेंट? मास्टर, है ना। एमएससी के जो स्टूडेंट होंगे वो इसके लिए एलिजिबल होंगे। और आपको लंबा इंतजार नहीं करना है, ये लगभग ये मान के चलिए 16 मार्च से लेकर 25 मार्च के बीच बीच में क्या है आ, इसकी विज्ञप्ति है वो यहां प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड पे जारी हो जाएगी। लेकिन सभी का कहना यही है कि 16 मार्च को इसका जो विज्ञप्ति है वो या फिर इसका जो अपडेट है वो प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड यानी एमपी की जो एजेंसी एग्जाम कंडक्ट करवाती है उस पर शो होने लग जाएगा। फिर जस्ट बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा कि क्या रहने वाला है। यहां पे देखो इन्होंने कहा है कि एग्जाम 26 और 27 अप्रैल को हो जाएगा। एग्जाम कब हो जाएगा? 26 से 27 अप्रैल को। अब जिन स्टूडेंट की पहले से अच्छी तैयारी थी वो है इस बात से खुश, और जिन स्टूडेंट की अच्छी तैयारी नहीं थी वो ये कहते हैं कि 45 डेज में तैयारी होना क्या है, मुश्किल है। ठीक है, उसके अलावा लोगों का यह भी मानना है कि देखो आज तक तो प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड है उसने 45 दिन में, नोटिफिकेशन के 45 दिन में एग्जाम कभी कंडक्ट करवाया नहीं है। इस बार करवाने में कामयाब होगी या नहीं होगी इस बात का पता नहीं है। ठीक है, जैसे ही फॉर्म एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाती है तो ये प्राइस दिया हुआ है कौन क्या भर सकता है, लेकिन जैसे ही प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड है वहां पर जब इसकी बात होगी, वहां पर कुछ अपडेट होगा, तब हम बात करेंगे कि क्या कुछ इसमें वास्तव में जो है, कब फॉर्म भरे जाने हैं, कब एग्जाम होना है। लेकिन ये चीज ध्यान रखना, RHEO जो है उसका क्वालिफिकेशन हर हाल में बीएससी एग्रीकल्चर Horticulture होगा और जो असिस्टेंट क्वालिटी कंट्रोलर है उसका भी बीएससी एग्रीकल्चर Horticulture होगा। जो मैंने दो ऊपर की पोस्टें बताई थी वो एमएससी हो सकती है। वो कौन सी हो सकती है? एमएससी। और जहां तक मेरा मानना है वहां तक क्या होगा, एमएससी पर आधारित होगी। तो इसके लिए तो आपको इंतजार करना पड़ेगा स्टूडेंट 16 तक, है ना, 16 मार्च तक आपको इसके लिए इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड पे 16 तारीख को इसके आने की संभावना है। उस नोटिफिकेशन के अंदर पूरी डिटेल दी हुई है। लेकिन अगर आप इस एग्जाम को देना चाहते हैं और इस एग्जाम की तैयारी रखना चाहते हैं तो मैंने बता दिया कि पार्ट कौन सा आएगा और आप अपनी तैयारी है वो जोरों शोरों से स्टार्ट कर दें, क्योंकि अगर 45 दिन में एग्जाम कंडक्ट करवाया तो फिर स्टूडेंट के लिए थोड़ा मुश्किल रहता है कि वो फटाफट कवर करें। लेकिन इस समस्या का समाधान करने के लिए ऑनलाइन एग्रीकल्चर एप्लीकेशन या वेबसाइट पर MP RHEO का जो कोर्स है वो चल रहा है, वहां से आप इस कंप्लीट कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं, यानी सब्सक्राइब कर सकते हैं। और ज्यादा डिटेल अगर आपको चाहिए तो यहाँ पे नीचे दो नंबर दिए गए हैं, इन दोनों नंबर पे पहला नंबर कॉलिंग और व्हाट्सएप नंबर है, दूसरा नंबर केवल व्हाट्सएप नंबर है, जिन पर कांटेक्ट कर सकते हैं। यहां पर पूरे का पूरा स्टडी मटेरियल भी अवेलेबल है। स्टडी मटेरियल चाहिए तो स्टडी मटेरियल मिल जाएगा आपको, और अगर आपको ऑनलाइन कोर्स चाहिए तो पूरे का पूरा ऑनलाइन कोर्स है वो अवेलेबल आप लोगों के लिए होगा। अब हम बात करते हैं स्टूडेंट इसके सिलेबस की। इसका सिलेबस क्या रहने वाला है, जो नेक्स्ट चीज है वो है सिलेबस। सिलेबस की एक एक लाइन का तो मैं यहां पे डिस्कस नहीं करूंगा स्टूडेंट, लेकिन जो मेन मेन पॉइंट है वो मैं आपको बता देता हूं। स्टेटिक्स रहेगा इसमें, फंडामेंटल ऑफ Soil Science रहेगा इसमें, यानी मृदा विज्ञान रहेगा, लैंडस्केप गार्डनिंग रहेगी, Horticulture की पोस्ट है तो Horticulture तो पूरा रहेगा, इंट्रोडक्टरी इकोनॉमिक्स रहेगा, इकोनॉमिक्स का बेसिक पार्ट रहेगा, बायोकेमिस्ट्री और बायोटेक्नोलॉजी का भी स्टूडेंट बेसिक पार्ट है वो रहने वाला है, क्रॉप फिजियोलॉजी रहने वाली है इसमें, फंडामेंटल ऑफ Horticulture, Horticulture का बेसिक तो आना ही आना है, इंट्रोडक्टरी माइक्रोबायोलॉजी रहेगी इसके अंदर, principle of genetic and cytogenetics ये भी आएगा, tropical and sub tropical fruit आएंगे, tropical and sub tropical vegetables, principle of plant breeding, plant breeding है ना, और soil fertility and nutrient management, fundamental of food technology, water management in horticulture crops, plant propagations and nursery management. Next अपने आगे देखें सिलेबस में, अभी मैं आपका आपको इसका पेपर भी बताऊंगा, 2013 के जो पेपर है उसके कुछ क्वेश्चन भी मैं आपके साथ साझा करूंगा, तो आप देख लेना इसका क्या लेवल रहता है। इन्वायरमेंटल साइंस का बेसिक बेसिक बहुत हल्का हल्का पार्ट आएगा, growth and development of horticulture crops यानी पीजीआर वगैरह, ग्रोथ वगैरह आ जाएगी इसके अंदर। उसके अलावा अगर हम बात करें तो fundamental of plant pathology mainly horticulture से related, fundamental of entomology, temperate vegetable, nematode pest of horticulture crops and their management, disease of fruit plantation, medicinal and aromatic crops, उसके अलावा फार्म पावर एंड मशीनरी, उसके अलावा temperate fruit, weed management in horticulture crop, commercial floriculture, soil and plant analysis, spices and condiment, मसाले और condiment, ornamental horticulture, plant plantation crop, mushroom culture, breeding of fruit and plantation crop, orchard management.
उसके अलावा insect pest of fruit plantation, medicinal and aromatic crops, उसके अलावा organic farming, introduction to major field crops यानी जो शस्य विज्ञान की फसलें हैं, medicinal and aromatic crops, introductory agroforestry यानी कृषि वानिकी, ब्रीडिंग ऑफ वेजिटेबल्स, ट्यूबर्स और spices crops, disease of vegetable, ornamental and spices, fundamental of extension education प्रसार शिक्षा, पोटेटो एंड ट्यूबर क्रॉप आलू और दूसरी जो ट्यूबर क्रॉप है apiculture, insect pest of vegetable, ornamental and spices crop, post harvest management of horticulture crops, seed production of vegetable, tuber and spices, breeding and seed production of ornamental crop, processing of horticulture crops, horti business management और entrepreneurship development and common communication skill. ये कुछ जो पार्ट है स्टूडेंट, ये जनरली क्या है इसके अंदर पूछा जाएगा। अब आपको लग रहा होगा कि ये सिलेबस बहुत लेंथी है, अब आपको लग रहा होगा स्टूडेंट कि ये सिलेबस क्या है, बहुत ज्यादा लेंथी है, लेकिन ऐसा नहीं है, ये सिलेबस इतना लेंथी नहीं है, यहाँ टॉपिक्स बहुत ज्यादा दिए हुए हैं इसलिए ऐसा लग रहा है। आप आराम से 40-45 दिन में कंफर्टेबली कर सकते हैं अगर आपकी नीयत है तो। अगर आपकी नीयत नहीं है तो जाहिर सी बात है फिर ये सिलेबस होना मुश्किल है। सिलेबस की लेंथ को नहीं देखना है, आप आराम से कर सकते हैं। और जिन स्टूडेंट ने हमारा कोई भी कोर्स पहले से ही सब्सक्राइब कर रखा है तो उनको ये सब ऑलमोस्ट पार्ट करवाया गया है, सारे का जब सारा पार्ट है मोस्ट ऑफ उनको करवाया गया है स्टूडेंट, तो उनको कोई अलग से कुछ करने की जरूरत नहीं है। थोड़े बहुत जो पहला पार्ट था पार्ट फर्स्ट जिसमें से 100 क्वेश्चन आते हैं उनसे तैयारी करने की जरूरत है, ठीक है। हाँ, एक चीज और ध्यान रखना कि हमारा जो ऑनलाइन कोर्स है उसमें सिर्फ हम एग्रीकल्चर का ही पार्ट कवर करते हैं, क्योंकि हम एग्रीकल्चर के लोग हैं तो जाहिर सी बात है उसी से संबंधित तैयारी करवाते हैं। जैसे जो जनरल नॉलेज था, या मैं बात करूं कि कुछ रीजनिंग थी, कुछ मैथमेटिक्स थी, कुछ क्या था जनरल साइंस थी, तो उसका पार्ट हम नहीं करवाने वाले हैं, इसमें सिर्फ एग्रीकल्चर का पार्ट। लेकिन जो हमने एग्रीकल्चर का पार्ट करवा दिया उससे बाहर कुछ भी नहीं जाने वाला है, ठीक है। तो ये हो गई यहां पर सिलेबस की बात। अब देखो मैं 2013 वाले पेपर के लेवल की बात करता हूं, लेकिन ऐसा नहीं है कि जो 2013 के पेपर का लेवल है वो अब रहने वाला है। 2013 का जो पेपर है उसका लेवल अब रहने वाला है, ये कोई जरूरी नहीं है, कुछ न कुछ लेवल तो बढ़ेगा। बात होगी 9 सालों की। अब देखो मैं पूरा पेपर तो इसमें नहीं करवा पाऊंगा, क्योंकि जब 2013 का पेपर आया था तब सिर्फ इसमें Horticulture था, तब इसमें सिर्फ क्या था स्टूडेंट, सिर्फ और सिर्फ Horticulture था, सिर्फ Horticulture था और कुछ नहीं था इसके अंदर। तो 200 के 200 क्वेश्चन ही Horticulture के आए थे। तो आज के सेशन में तो मैं 200 क्वेश्चन आपको नहीं करवा सकता, लेकिन कुछ एक क्वेश्चन करवा देता हूं, एक्सप्लेनेशन नहीं दूंगा मैं, क्योंकि मुझे आदत है ना एग्जाम में एक्सप्लेनेशन देने की, ये जो मैं आपको क्विज करवाता हूं, तो मैं ये पूरा का पूरा पेपर मैं किसी नेक्स्ट सेशन के अंदर डिस्कस करूंगा, वहां पे मैं थोड़ा एक्सप्लेनेशन एक्सप्लेनेशन भी देकर चलूंगा।
देखिए स्टूडेंट, यहाँ पे पहला क्वेश्चन था which is indicator plant of Tritiza citrus. जो आ, देखो जो टर्स्टीजा वायरस है सिट्रस के अंदर, उसका सूचक पौधा इंडिकेटर प्लांट पूछा गया है। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका राइट आपको ही पता है सिट्रस ऑरेंटिफोलिया है। कौन सा है स्टूडेंट? सिट्रस ऑरेंटिफोलिया ना। और सिट्रस ऑरेंटिफोलिया किसका नाम है? एसिड लाइम का, यानी खट्टे नींबू का है। और वो इसके लिए क्या होता है, जनरली इंडिकेटर पूछा है तो ये इंडिकेटर का प्लांट, इंडिकेटर प्लांट का काम करता है, इस बात में कोई डाउट ही नहीं है। दूसरा क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन जो है, which is most suitable root stock of mandarin. संतरे हेतु सर्वाधिक उपयुक्त मूलवृंत कौन सा है? तो संतरे के लिए सबसे उपयुक्त मूलवृंत कौन सा है स्टूडेंट? रफ लेमन है। कौन सा है? रफ लेमन, जिसको आप क्या बोल देते हैं, सिट्रस जंबीरी बोल देते हैं या जट्टी खट्टी बोल देते हैं। तो ये सबसे उपयुक्त मूलवृंत है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या था? बी ऑप्शन राइट था। मैं कुछ क्वेश्चन करवा रहा हूं, तीस चालीस क्वेश्चन करवा दूंगा, जिससे आपको एक आइडिया हो जाएगा कि पेपर का लेवल क्या था। अमरूद में मिडो फ्लो दान पद्धति में पौधों से पौधे की दूरी निम्न में से कौन सी है? Which of the following planting distance is kept in meadow orchard system of guava. मैंने क्विज में बहुत बार करवाया है कि भारत में सबसे पहले जो हाई डेंसिटी प्लांटिंग अडॉप्ट किया गया था, अपनाया गया था सघनता से बागरोपण, वो अमरूद में अपनाया गया था। और कहां अपनाया गया था? Central Institute of Sub Tropical Horticulture में, और अमरूद में अपनाया था। और उसी से संबंधित क्वेश्चन है, कई क्विज में मेरा ये करवाया हुआ है और इनमें से कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो मेरा क्विज में नहीं करवाया या जिसके पास मेरी एग्रीकल्चर सक्सेस बुक और उस बुक के अंदर ये क्वेश्चन नहीं होंगे। देख लेना, सारे के सारे क्वेश्चन उसी में से हैं। क्वेश्चन राइट क्या होगा यहाँ पे? ए ऑप्शन है वो राइट होगा। ठीक है स्टूडेंट, नेक्स्ट चलूं मैं। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे चौथा क्वेश्चन है, bending in guava plants favours. देखो जो महाराष्ट्र के किसान है वो अमरूद के पेड़ को शाखाओं को झुका देते हैं ताकि कार्बोहाइड्रेट का एक्यूमुलेशन यानी संग्रहण ज्यादा हो जाए और जिससे क्या होगा, फलन ज्यादा होगा। तो इन्होंने ये पूछा है कि गुआवा में बेंडिंग किस उद्देश्य से की जाती है, यानी शाखाओं को किस उद्देश्य से झुकाया जाता है, तो बेटर फ्रूटिंग के लिए झुकाया जाता है, यानी अच्छे फलन के लिए क्या होता है, इनको झुकाया जाता है। क्लियर स्टूडेंट? नेक्स्ट चलें अगले क्वेश्चन के अंदर। अगला क्वेश्चन है student, which plant growth regulator is commercially used in grape for berry elongation? यानी अंगूर में जो बेरी का साइज है, फल का साइज है, वो बढ़ाने के लिए क्या काम में लेते हैं? बहुत बार स्टूडेंट मेरा क्विज के अंदर भी ये क्वेश्चन करवाया गया है। जी ए थ्री काम में लेते हैं। क्या काम में लेते हैं? जी ए थ्री काम में लेते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट चलते हैं अगले क्वेश्चन के अंदर, which one of the following is the best maturity index of grapes? मतलब अंगूर के अंदर जो परिपक्व सूचकांक है सबसे बढ़िया वो कौन सा होता है स्टूडेंट? टीएसएस होता है। डी ऑप्शन है, बहुत बार करवाया हुआ है आप लोगों को, डी ऑप्शन इसका राइट है। टीएसएस इसमें ग्रेप्स में टीएसएस ही मेन अपने काम में लेते हैं। नेक्स्ट अपने बात करें, What is what is the time of flowering in pomegranate during मृग बहार? इसने पूछा है कि मृग बहार के में पुष्पन का समय क्या होता है। तो मृग बहार मानसून के समय आने वाली बहार है और इसमें जो पुष्पन का समय होता है स्टूडेंट वो कौन सा होता है? जून जुलाई होता है। कौन सा? जून जुलाई, यानी सी ऑप्शन आपका राइट है। बहुत बार करवाया हुआ है ये question. Papain is extract from, है ना, पेपेन किससे प्राप्त किया जाता है? बच्चे से बच्चा बता देगा जिसने एग्रीकल्चर पढ़ा हुआ। पेपेन है वो पपाया से प्राप्त किया जाता है। ठीक है स्टूडेंट, नेक्स्ट अपने बात करें नेक्स्ट नाइन नंबर क्वेश्चन। मैं तीस चालीस क्वेश्चन करवा दूंगा जिससे आइडिया लग जाएगा आपको पेपर का लेवल क्या था। What is the optimum time for pruning in ber under the North Indian condition? Condition उत्तरी भारतीय दशाओं में बेर के कर्तन करने का इष्टतम समय बहुत बार बताया हुआ है। मैंने बताया था मिड अप्रैल से मिड मई, हमेशा मैं यही बताता हूं, इसमें अप्रैल से मई लिखा हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर है, कोई मतलब सस्पेक्ट वाला क्वेश्चन ही नहीं है। नेक्स्ट है which is early maturing variety of ber. बेर की शीघ्र परिपक्व होने वाली किस्म बहुत बार बताया हुआ है। गोला है वो जल्दी पकने वाली है। मुंडिया एम से मुंडिया, एम से मतलब मीडियम टाइम में यानी मध्यम समय में, मैं से मुंडिया, मैं से मध्यम पकने वाली है। उमरान है वो लेट वेराइटी है। तो अगेती कौन सी है? गोला। राइट आंसर क्या है स्टूडेंट? सी ऑप्शन राइट है, करवाया हुआ है, इसमें कोई डाउट नहीं है ना। गोला, गोमा, कीर्ति ये सब क्या है? अर्ली वेराइटियों में आती है, अगेती किस्मों में आती है। What is optimum planting distance for papaya? देखो आजकल तीन इंटू तीन की डिस्टेंस कोई नहीं लगाता है, लेकिन स्टैंडर्ड तो वही है। तो राइट आंसर क्या करोगे? सी ऑप्शन है वो राइट करोगे। क्लियर, बहुत बार करवाया हुआ है, कोई डाउट नहीं है। Which variety of papaya is dioecious, है ना, डायोसियस स्वभाव की पपाया कौन सा है भाई? पूसा ड्वार्फ है वो क्या है? डायोसियस है। C one, C one, C two, C four, C five, C six, Pusa dwarf है ना। तो ये सब आप पढ़ते हैं, ये कौन सी है? डायोसियस है। ए ऑप्शन राइट होगा। सूर्या, कुरुग, हनी डी, यू तो गायनोडायोसिस वेराइटी है, ये तो दोनों गायनोडायोसिस। राइट आंसर क्या होगा स्टूडेंट? ए ऑप्शन राइट होगा। अच्छी तरह से करवाया हुआ है। नेक्स्ट है तेरह number question, which of the following species is most suitable for root stock? बेर की ऐसी कौन सी जाति है जो मूल वृंद के लिए बहुत शानदार है? रूट स्टॉक के लिए रोटेंडिफोलिया, आर से रूट स्टॉक, आर से रोटेंडिफोलिया। बेर में सबसे बढ़िया मूल वृंत कौन सा है? आर से रूट स्टॉक। कौन सा बढ़िया रूट स्टॉक का? रूट स्टॉक रोटेंडिफोलिया। कौन सा? रोटेंडिफोलिया। हमेशा याद रखो, रे से रूट, रे से रोटेंडिफोलिया, बस बात खत्म। राइट आंसर क्या होगा स्टूडेंट? बी ऑप्शन आपका राइट होगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलें। अगला क्वेश्चन है flowering time in aonla under the North Indian condition. भाई अगेती में अक्टूबर नवंबर, मध्य में नवंबर दिसंबर और पछेती में दिसंबर जनवरी, उससे मिलता जुलता देख लो आप कौन सा है, नवंबर दिसंबर। तो उत्तरी भारत के अंदर आंवले में फ्लावरिंग कब होती है? नवंबर दिसंबर में होती है। मैंने सारी सारी आपको बता दी, तो नवंबर दिसंबर में सिंपल क्वेश्चन था। Which of the following is dwarf root stock? Dwarf root stock पूछा है, अल्ट्रा ड्वार्फ नहीं पूछा है, गलती नहीं करनी है। ड्वार्फ है वो कौन सा है? एम नाइन है, कोई दिक्कत ही नहीं है इसमें, यह भी बहुत बार बताया हुआ है आप लोगों को, इसमें क्या है, कुछ है ही नहीं।
नेक्स्ट है vinegar made from apple juice is known as. Apple से जो विनेगर तैयार किया जाता है वो कौन सा होता है भाई? एप्पल से जो विनेगर तैयार करते हैं वो साइडर होता है। कौन सा होता है? साइडर होता है। कौन सा? साइडर होता है। क्लियर है। नेक्स्ट चलें अगले क्वेश्चन के अंदर। अगला क्वेश्चन ये कहता है which of the following variety of date palm is suitable for chhuara preparation. शाम को मस्त होकर छुआरे खाएंगे, शाम को मस्त होके छुआरे खाएंगे, शाम रान है, ठीक है। शाम को मस्त होकर, मस्त का मतलब मद झूल है, शाम को मस्त होकर छुआरे खाएंगे, यानी छुआरा के लिए, किसके लिए? छुआरा के लिए, ठीक है, छुआरा के लिए वेराइटी है, शाम को मस्त होकर छुआरे खाएंगे। खदराबी, ये तीन वेराइटियां हैं जो किसके लिए बढ़िया है? छुआरा बनाने के लिए बढ़िया है। इनमें से सिर्फ कौन सी दी हुई है? खदराबी दी हुई है। कौन सी दी हुई है स्टूडेंट? खदराबी दी हुई है। तो राइट आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन आपका राइट होगा, खदराबी, है ना। देखो मैंने ट्रिक बताई, शाम को मस्त होके छुआरे खाएंगे, चार शब्द थे, चारों चीजें इसमें आ गई, तो खदराबी राइट है इसका। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलें, Harvesting season of jamun is. Jamun कब खाते हो? याद करो, बारिश सी आती रहती है, बारिश के दिनों में जामुन गिरता रहता है, तो बारिश के टाइम जून जुलाई के समय जामुन है उसके परिपक्व मैच्योर हो मतलब राइप होता है, बारिश में जून जुलाई के अंदर होता है। Which root stock is use for sapota propagation? अरे भाई बहुत ही सिंपल है, खिरनी है। जो चीकू है उसके अंदर कौन सा रूट स्टॉक काम में लेते हैं? खिरनी काम में लेते हैं। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलें, which of the following is most serious pest of ber. बेर खाते हो लटे निकल जाती है उसमें से, है ना, यही परेशान करती है, फल मक्खी फ्रूट फ्लाई है। बेर का सबसे खतरनाक कीट कौन सा है? Fruit fly. मैं एक्सप्लेनेशन इसलिए नहीं दे रहा क्योंकि मैं आपको क्विज नहीं करवा रहा, मैं तो आपको बता रहा हूं इस तरह का पेपर आ रहा है ना, इसलिए सिर्फ मैं ऑप्शन पे ही ध्यान दे रहा हूं। Next, what is the scientific name of anar butterfly? Variicola isocrates होता है। वेरिकोला आइसोक्रेटस भाई ने दिया ही नहीं, इसने दे रखा है इंडरबेला टेट्रेमस, इस पे जाना नहीं है आपको। ये किसका है? बार्क ईटिंग कैटरपिलर का है। तो राइट आंसर होगा नन ऑफ दीज, इनमें से कोई सा नहीं है। वेरिकोला आइसोक्रेटस होता है अनार बटरफ्लाई का नाम, वेरिकोला आइसोक्रेटस नाम ही नहीं है यहाँ पे, तो डी ऑप्शन आपका नन ऑफ दीज भी कभी आंसर हो सकता है। देखो हो गया ना यहाँ पे, तो ये मत सोचना नन ऑफ दीज तो होता ही नहीं है। हैन एंड चिकन डिसऑर्डर, ये तो आप अच्छी तरह से जानते हो, इसने तो पूछा है किसमें होता है, तो आपको पता ही है किसमें होता है, हैन एंड चिकन, इसको मिलरंडेज भी बोलते हैं, ग्रेप्स में होता है। नेक्स्ट है citrus canker is due to Xanthomonas Axenophora citri, bacteria के कारण होता है। इससे सिंपल क्वेश्चन क्या आने वाला है, जीवाणु जनित है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन भी शायद सिंपल ही लगे आपको, propping operation is done in, केले की पत्तियां बांध दो ताकि वो गिरे नहीं, उसको बोलेंगे प्रोपिंग।
तो बोल दिया कि प्रोपिंग पूछा गया है किसमें की जाती है, तो प्रोपिंग किसमें की जाती है? बनाना में। यहाँ एग्रोनॉमी क्रॉप नहीं पूछा है, एग्रोनॉमी पूछते तो आप शुगर केन भी देख सकते थे, ऑप्शन में है क्या, तो यहाँ तो Fruit क्रॉप पूछा है तो जाहिर सी बात है बनाना। नेक्स्ट है close planting of banana increase the incidence of, केले में नजदीकी रोपण करने से प्रकोप बढ़ता है, सबको पता है फिंगर टिप बढ़ता है। क्या बढ़ता है स्टूडेंट? फिंगर टिप जो है वो बढ़ता है, ठीक है, क्लियर है, कोई दिक्कत ही नहीं है इसमें। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में, अरे भाई मैंने क्या चला दिया, ठीक है। नेक्स्ट है black tip of mango is, black tip क्या है? कोई कवक जनित रोग है? फंगल नहीं है भाई, बैक्टीरियल भी नहीं है, फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है। क्या है? फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है। वो ईंट के भट्टों के पास में अगर आम का बाग लगाते हो तो सल्फर डाइऑक्साइड मुख्य कारण है, बाकी कोई भी पॉइजनस गैस है वो इसके लिए कारण बन सकती है। कभी कभार बोरोन की कमी से ये रोग ज्यादा देखने को मिलता है। डिस्क्रिप्शन की बात बाद में करेंगे। नेक्स्ट है which pest is causing cause damage during the flowering time in mango. Mango hopper suck the shape of inflorescence, यानी जो आम का फुदका है वो जनरली क्या करता है, आम के पुष्प का रस चूसता है। तो इसने पुष्पन के टाइम में पूछा है आम में पुष्पन के दौरान कौन सा नाशी जीव हानि पहुंचाता है, मैंगो होपर पहुंचाता है। भाई बी ऑप्शन है वो आपका राइट होगा। Asparagus is a vegetable, asparagus यानी शतावरी एक सब्जी है, बहुत बार बताया हुआ है, कौन सी है, पेरनुअल्स है, है ना भाई, बहुत बार बताया हुआ है, राजस्थानी कहते हैं ना घनी बार बताया है ना, बहुत बार बताया हुआ है। पेरनुअल सब्जी है कौन सी, शतावरी। कुछ एक ही तो है पेनुअल्स है, जैसे कसावा है, शतावरी है, आर्टिचोक है, यही तो क्या है मतलब पेनुअल्स है, बाकी सब क्या है बाई एनुअल्स या एनुअल्स है। तो बहुवर्षीय में शतावरी था। सलरी इज, सलरी का कौन सा भाग खाते हैं? मेन तो तना खाते हो, साथ साथ में पत्तियां भी खा लेते हो, लेकिन मैंने कहा मेन कौन सा खाते हो, तना खाते हो। इसने तो देखो तना, जड़, पत्ती, फल सब दे रखा था, हमें कौन सा चुनना पड़ेगा जी, तना चुनना पड़ेगा। ए ऑप्शन राइट है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, फलों के क्लासिफिकेशन में हमेशा ही करवाता हूं मैं। नेक्स्ट है vegetable seedling grow in nursery are ready in week for the transplanting in field. ये बोल रहा है कि सब्जियों की जो पौध है उसको आप नर्सरी से खेत में कब स्थानांतरित करते हो, एक वर्षीय को करते हो तीन से चार सप्ताह में, और जो ज्यादातर द्विवर्षीय होती है उनको पांच से सात सप्ताह में कर लेते हो। तो इससे मिलता जुलता ऑप्शन कौन सा आपका बी ऑप्शन है, राइट कर देना बी ऑप्शन, बस क्या दिक्कत है इसमें, कोई दिक्कत नहीं। Which of the following vegetables rich in the vitamin C, इनमें से कौन सी सब्जी में विटामिन सी सबसे ज्यादा होता है, जिसको खाने के बाद सी सी करते रहते हो, यानी मिर्च, चिल्ली, है ना, चिल, इनमें से सबसे ज्यादा चिल्ली के अंदर विटामिन सी देखने को मिलता है। पढ़ते जाना क्वेश्चन फटाफट, मैं ऑप्शन भी नहीं पढ़ रहा हूं, मैं तो क्वेश्चन का लेवल बता रहा हूं आपको। Which is the most serious pest of tomato, टमाटर का मुख्य नाशक जीवी कौन सा है? भाई टमाटर का मुख्य नाशक जीव है फ्रूट बोरर, फल छेदक होता है। कौन सा? फल छेदक होता है। बी ऑप्शन राइट है, ठीक है। टोमेटो क्रॉप में अच्छी तरीके से करवाया हुआ है। नेक्स्ट है blossom end rot in tomato is causative.
टमाटर के अंदर जो ब्लोसम एंड रोट है वो किसके कारण होता है? इनमें से दिए हुए में तो कैल्शियम की कमी से होता है। किसकी कमी से? कैल्शियम की कमी से। वैसे अधिक तापमान भी उत्तरदायी हो सकता है, नमी का असंतुलन भी उत्तरदायी हो सकता है, लेकिन भाई साहब ने जो ऑप्शन दिए उसमें राइट आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट है root knot in tomato is cause by, टमाटर में मूल ग्रंथि का कारक। अरे भाई सभी सब्जियों में मूल ग्रंथि का कारक है मेलिडोगाइनी है। सभी सब्जियों में मूल ग्रंथि का जो कारक है वो मेलिडोगाइनी है, सोचने की जरूरत नहीं है। सबसे ज्यादा होस्ट रेंज रखने वाला ये सूत्रकृमि है, बहुत खतरनाक सूत्रकृमि है, बड़ी समस्या करता है। ए ऑप्शन राइट है। What is ideal seed rate of hybrid variety of tomato to raise the seedling for one hectare? एक हेक्टर में टमाटर का संकर आपको क्या करना है, किस्म लगानी, कितनी बीज दर चाहिए? देखो बीज दर चाहिए स्टूडेंट 100 से 150 ग्राम। कितनी चाहिए? 100 से 150 ग्राम एक हेक्टर। इससे मिलता जुलता ऑप्शन कौन सा है? 100 से 125 ग्राम है। कौन सा है? 100 से 125 ग्राम है। राइट आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन आपका राइट होगा। ए ऑप्शन है वो आपका राइट होगा। ठीक है, नेक्स्ट चले अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन भी बता ही देता हूं मैं। Lycopene development in tomato is advancely affected when the temperature goes above. 21 से 24 डिग्री पे बहुत बढ़िया लाइकोपिन बनता है, ठीक है। 27 के बाद बनना बंद हो जाता है, तो समझ लो प्रभावित कब से हो गया? 25 से हो गया। मैंने कहा 21 से 24 पे सबसे बढ़िया बनता है, तो सही उत्तर क्या दोगे? सी ऑप्शन है वो दोगे। 27 के बाद बनना बंद हो जाता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के अनुसार आंसर क्या दोगे? सी ऑप्शन, यानी 25 डिग्री। 21 से 24 पे बेहतरीन बनता है, उसके बाद मतलब बेहतरीन नहीं बनता, लेकिन 27 के बाद है वो बनना क्या है, कम हो जाता है, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे यहां पे 25 डिग्री है ना, सबसे बढ़िया 21 से 24 पे बनता है। Which of the following is pear shape variety of tomato? निम्न में से टमाटर की कौन सी जो फल है नाशपाती आकार का होता है? रोमा का होता है भाई, किसका? रोमा का। पुसा, रूबी, पंजाब छुआरा, हिसार लाली। अरे भाई इसने रोमा दिया ही नहीं, पंजाब छुआरा है ना दूसरा। पंजाब छुआरा का भी कैसा होता है? नाशपाती के आकार का ही होता है। किसका होता है? नाशपाती के आकार का ही होता है। Flower and fruit drop in chilli can be controlled by spray of. इसने इतना आसान सा दिया है, एन ए लिख दिया, जी ए थ्री लिख दिया, टू फोर डी लिख दिया। टू फोर डी चिल्ली में नहीं यूज होती, चिल्ली में न के बराबर टू फोर डी यूज होती है। कई बार दो पीपीएम यूज कर सकते हैं, लेकिन बढ़िया नहीं है। बढ़िया कौन सा है? एन ए है स्टूडेंट। कौन सा बढ़िया है? एन ए ए है, वो ही बढ़िया है। राइट ऑप्शन क्या होगा? ए ऑप्शन। राइट क्या होगा? ए ऑप्शन होता है, ठीक है। Leaf curl virus of chilli is transmitted by, हमेशा ही कंट्रोवर्शियल रहता है, सबसे ज्यादा थ्रिप्स से फैलता है, उसके बाद व्हाइट फ्लाई से फैलता है, और इसमें थ्रिप्स ऑप्शन में नहीं था, तो जाहिर सी बात है कौन सा राइट आंसर होगा यहाँ पे? व्हाइट फ्लाई होगा, सफेद मक्खी होगा। तो ये 40 क्वेश्चन मैंने एज ए सैंपल करवा दी। बाकी Horticulture का पेपर होता है, मन चलता रहता है, करवाते जाओ करवाते जाओ ना, क्योंकि Horticulture शानदार, इसलिए शानदार क्योंकि मैं बैकग्राउंड Horticulture ना। तो चलिए अच्छा उनचालीस हुए हैं भाई, एक और करवा देते हैं, एक के लिए क्यों नाराज करते हैं। ये उत्तर तो आपको ही पता है, पहले से ही पता है। क्या करेले में कड़वापन के कारण होता है? करेले में कड़वापन, bitterness in bitter gourd due to momordicin, momordicin के कारण होता है। किसके कारण होता है स्टूडेंट? मेमेरिडोसिन के कारण। राइट आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन राइट होगा। तो अब मैंने एक बार आप लोगों को 40 क्वेश्चन का सैंपल बता दिया है, कैसा पेपर सोल्व करवा दूंगा मैं, पिछले दोनों ही पेपर सोल्व करवा दूंगा, इसमें कुछ विशेष नहीं है। मुझे लगता है इसमें कुछ ज्यादा मुश्किल था ही नहीं, ज्यादा मुश्किल पेपर में कुछ था ही नहीं। एक क्या पता 140, अभी 40 करवाएं, 160 में कुछ आता मुश्किल, तो वो तो बाद की बात है, बाद में देखते हैं अपने, ठीक है। तो स्टूडेंट घबराना बिल्कुल भी नहीं है, तैयारी नहीं है तो तैयारी करना स्टार्ट कर दें, और तैयारी उन जिनकी है बहुत अच्छी बात है, और वो बिल्कुल भी स्लो ना हो, अपने को और फास्ट कर। देखो जिन्होंने पहले तैयारी की है, जाहिर सी बात है अच्छी तैयारी की है, क्रेडिट उनको मिलेगा क्योंकि उन्होंने पहले से तैयारी की। लेकिन आप लेट भी स्टार्ट कर रहे हो तो आपको डिमोरलाइज होने की जरूरत नहीं है। मेन Horticulture का ही पार्ट ज्यादा आना है, और Horticulture के हमारे कोर्स में तो कोई क्वेश्चन बाहर से आ जाए सवाल ही पैदा नहीं होता है। तो आप लोगों के लिए एक अपॉर्चुनिटी है कि आप MP RHEO बनना चाहते हैं तो ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। मैं ऐसा नहीं कर रहा कि हमारा ज्वाइन नहीं करोगे तो नहीं बनोगे, बिल्कुल बनोगे, मेहनत कर रहे हो बनोगे, बेस्ट ऑफ लक। लेकिन आपको कोचिंग का जरिया चाहिए तो ये आपके लिए सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म रहने वाला है। तो चलिए स्टूडेंट, नेक्स्ट सेशन के अंदर मैं जो बचे हुए क्वेश्चन है उन पर डिस्कस करूंगा, ठीक है, और 2016 का जो पेपर है उस पर भी डिस्कस करूंगा, वो भी मैं आपको करवा दूंगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो बस आज के लिए इतना ही, थैंक यू।